हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल आज अम बात करने वाले गुजरात पिपाव पोट के बारे में तो इसका वेबसाइट में ने ओपन गर के रखा हुआ है और यहां पर आपको कम्प्लिट डिटेल में बताने वाला हूँ और इस पर मैं अल्डेडी बोट टाइम बाद यह वीडियो बना रहा हूँ और यह मेरे पोर्टफोलियो का ही शेर है तो मेरे पोर्टफोलियो के शेर के बारे में ही मैं ज्यादा तर बताता हूँ और उसमें से प्रॉफिट भी ल तो ज़रूर चैनल को सबस्क्राइब करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर मैने वीडियोस यह सबसे पहले डाले कभ है यह मैं दिखा देता हूँ छीक है तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि सबसे पहले वीडियो आया था 23 December 2021 में याने काफी टाइम हुआ है देखे तो 9-10 मेना 8-9 मेना या इतना टाइम हो चुका है ये शेर में इन्वेस्ट करके लेकिन यहां से अब भी मुमेंट अच्छा आने चालू हुआ है देखो काफी टाइम से शेर मार्केट गिरा हुआ था Sensex Nifty भी गिरा हुआ था अगर आप मार्केट में continuously हो तो आपको ये सारी चीज़े पता होगी तो बहुत सारे रिजन के वज़े से बहुत सारे शेर गिरे हुए थे तो फिलाल ये शेर अभी अच्छे मुमेंट में दीख रहा है इस वज़े से एक दूसरा वीडियो बनाया है तो 13 February 2022 को ठीक है तो उसके बाद ये अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ तो काफी टाइम के बाद ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि इसमें अच्छी मुमेंट अभी आ गई है और ये मेरे टार्गेट के आसपास अभी है कुछी दिनों में या कुछी महिने में या महिनों के अंदर ही ये टार्गेट पुरा कर लेगा तो उमीद है कि कुछ दिन में ही ये टार्गेट अच्छे से कम्प्लिट कर दे तो इस वज़े से मैं आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ तो यहाँ पर सबसे पहले वेबसाइट पर ही हम जाएंगे तो वेबसाइट यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसमें क्या नजर आ रहा है तो यह पोर्ट है और यहाँ पर जो शिपिंग का काम है यह कंपनी करती है यहाँ पर इनकी services दिखाते दाओ, तो ये की services यहाँ पर आपको नजर आएंगी तो container services भी है कि पिपावा port का यहाँ पर गुजरात पिपावा port में ये container services भी है इनके ठीके और container में हम माल रखके आगे जहाँ पर हमको बेजना है वहाँ पर बेज सकते हैं कर सकते हैं साथ में यहाँ पर liquid cargo भी है जो आपका chemical है या LPG है, oil है वो सारी चीज़े यहाँ से आपको अलग कई जगा पर आपको भेजना है, shipping करना है वो भी चीज़े company प्रोवाइड करती है बाद में इसका bulk cargo इसमें बहुत सारी चीज़े जो bridge रहेगे, neem coating plants रहेगे, कुछ भी ऐसी चीज़े रहेगी जो weight वाली चीज़े है fertilizer racks है, तो यह सारी चीज़े अच्छे से यह आपको, आपका माल यहाँ से वहाँ कर देगी, shift कर देगी ठीक है, तो main company का यह business है, और यह business करके ही company अच्छा कासा कमा लेती है तो कितना कमाती है, यह भी मैं आपको दिखा दूँगा, ठीक है, तो सारी चीज़े यहाँ पर, already मैंने यह पहले जो videos बनाए थे, उसमें और भी अच्छे से detail में बताए थी, लेकिन और लंबा video ना करने के ओज़े से में थोड़ा, short में आपको बता रहा हूँ, ठीक है, तो यही type का इसका business है, और इस type के यहाँ पर आप देख सकते हो, container से और इस तरीके का इनका बहुत बड़ा setup है इनका, ठीक है, तो manufacturing setup या manufacturing नहीं, यहाँ पर इनके service का setup जो भी है यहाँ पर इस तरीके का इनकी services provide करते है, ठीक है, तो main इनका service business है, और यहाँ पर इनका कोई और इनके साथ कौन-कौन जुड़े हैं, कौन से companies जुड़े हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो, तो यह सारी company इनके साथ जुड़ी हुई है, इनके साथ मिलकर यह काम करते हैं, ठीक है, तो यह shipping का main इनका business है, तो इस type का इनका यह, business से company कितना कमा लेती, यह भी हम देख लेते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको money control पे लेके चलता हूँ और money control इसके बारे में क्या बता रहा है दिखा देता हूँ, तो NAC, BAC दोनों पर यह share listed है, ठीक है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि अभी फिलाल जो price है, काफी सव के अंदर ही अभी सबसे बाव पे ही है 92.80 का price यहाँ पर आपको देखने मिलेगा, 70 रुपय का यह low था, और 119 रुपया इसका high था, तो high से अभी भी सबसे बाव पे यह आपको देखने मिलेगा, और साथ में यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, इसमें positive negative कौन सी चीज़े है तो यहाँ पर strength देखो इसमें strength पाच है और weaknesses भी पाच है, तो यहाँ पर strength में इसका MACD जो crossover है, जो trend line है, वो अच्छी है MACD का, ठीक है, तो यह उपर की तरफ जानी की जो signal line है, वो एक बता रहा है तो वो चीज़ अच्छी है, और यहाँ पर insufficient use of capital बता रहा है, इसका ROC थोड़ा खराब है, declining है, तो वो भी opportunity यहाँ पर नजर आ रही है और threat की बात करेंगे, तो यहाँ पर degrowth in revenue बता रहा है, तो degrowth revenue का मतलब यह है कि इसका sales घट रहे है, तो यह भी चीज़ हम देखेंगे कि sales कितना है, और profit आएन operating profit भी थोड़ा कम हो रहा है, यहाँ पर तो यह threat की बात है, ऐसे दो threat है इसमें, और अगर हम इसके overview देख लेते हैं, तो इसमें market capital देखलो लगबग 4,000 करोड का market capital है, और आपको dividend भी देती है company, तो सोचलो इसमें invest करने से कोई नुकसान तो है नहीं already, dividend भी आपको समझ लो कि एक type का एक interest अगर हमने bank में पैसे रखे हैं, तो उस type का आपको interest मिल रहा है उस तरीके से, आपको dividend मिल जाएगा, ठीक है, ये भी bank account में credit हो जाता है, तो ये भी चीज़ अच्छी है इसकी delivery काफी अच्छी उठाई जारी है, ज्यादा से ज्यादा, देखो 50% से ज्यादा, यानि 56% तक इसकी delivery उठाई जारी है तो काफी अच्छे, shares को delivery उठाना इसका मतलब इसमें और growth आनी की chances होते है, face value देखो यहाँ पर 10 का आ रहा है PB ratio 2 का आ रहा है ठीक है, और P इसका 20 का रहा है तो यह भी चीज़े अच्छी है ठीक है, और book value भी net asset भी company का काफी अच्छा ही है और यहाँ पर मैं इसके advance chart दिखा देता हो, तो एक साल के charts यहाँ पर आप देख सकते हो तो एक साल मैं काफी गिरावट यह देखने मिली थी, तो इसी वज़े से मैंने जैसे बताया कि मैंने इसको December के टाइम पर यह गिरावट के टाइम पर ही मैंने खरीद आता, यहाँ पर ठीक है, तो इतनी बड़ी गिरावट के बाद भी यह share फिर से गिरा है क्योंकि यहाँ से मैंने उम्मिद की थी यह उपर जाएगा, लेकिन वहाँ से भी इसने गिरावट दिखाई, और overall market भी गिरा था, इस वज़े से यह share देखो काफी 70 रुपे के भावब पर आ गया था फिर अभी यह अच्छी moment फिर से invested है, तो एक साल में यहाँ पर दो बार dividend दिए है, यह भी मैं दिखा देता हूँ, दो बार यहाँ पर dividend भी मिल गया एक रुपे साट पैसा, और यहाँ पर दो रुपे चालिस पैसा, ठीक है, तो लगबग अच्छा कासा यहाँ पर इसने चार रुपे तक का dividend दे चुका है, एक साल के अंदर अगर पास साल से अगर कोई इसमें invested है, तो पास साल में देखो इसने किस तरीके के return दिये है, तो लगबग 168 का high से यह share काफी गिरा है, तो गिरावट देखलो काफी यहाँ पर आपको 45 का share बन गया था, तो यह होता है, कितना भी अच्छा share हो यह live में कभी-कभी यह चीज़े देखने पड़ती है, कि 168 का share भी यहाँ पर 45 बन जाता है, मतलब जो भी यहाँ पर bullish रहेगा कि वो सोचता है कि यह share 200 जाएगा, 200 जाएगा, लेकिन उसको यह दिन भी देखने मिल जाते है तो यह share market है, तो इस तरीके की चीज़े होती है, तो कभी भी किसी भी shares पर ज़्यादा confidence नहीं रख सकते, ठीके लेकिन यहाँ पर जो खरितता है, अच्छा share है सोचके कोई खरितता है, तो उसको अच्छे खासे returns मिल जाते है, देखो 45 का share बन जाता है, यहाँ पर लगबग 124 का, तो लगबग यह दो गुना, तीन गुना, ऐसे ही return लोग कमा लेते हैं, तो हमारे पास जब market गिरता है, या shares गिरते हैं तबी अच्छा खासा पैसा होना चीए, नहीं तो हमको यह सारे return, multi-veggar return हमको नहीं मिल पाते हैं, अगर max की बात करेंगे, तो देखो max में इसने किस तरीके के return दिये, तो लगबग यह 2010 से share market में company, तो ओ टाइम पे 52 रुपे का share था, और इसने देखो, 211 रुपे का या यह 212 रुपे के high तक यह पोच गया था share, उसके बाद इसने 2015 के बाद गिरावट देखाने चालू की, तो उसके बाद यह गिरा, तो लगबग यह 45 तक गया, ठीके, तो मतलब 200 ISO का share भी देखो, कितनी गिरावट यह दिखा सकता है, तो ऐसा भी होता है, ठीके, और अगर हम इसके big sharks यहाँ पर मैं दिखा देता हो, ICICA का सबसे ज़्यादा इसमें invested है, 8.23 है और HDFC ग्रूप ने भी 7.4% invest किया है, और government pension fund ने भी इसमें 3.4 यहाँ पर investment किया है, यह company के अंदर यह big shark investor से, बड़े holder से ठीके, और यहाँ पर मैं इसकी एक news दिखा देता हो और price and volume भी देख लेते हैं तो one week में इसने 67% के return दे चुका है, one month में देख लो लगबग 12% इसने return दे चुका है, याने एक मैने से जो भी invested है, उसको भी अच्छा return मिल गया है तीन मैने से जो invested है, उसको 20%, 19% का यहाँ पर return मिला है लेकिन जो January से अभी तक invested है, उसको 7% का company ने loss दिया है, और एक साल से जो invested है, उनको लगबग 8% का loss दिया है, तीन साल से जो invested है, उनको 15% का ही profit दिया है, तो काफी कम है यह, और by गुजरात पिपाओ बता रहा है, आईसे इसे direct और 100 रुपे का target दे रहा है तो 100 रुपे का target easily अच्छी हो सकता है, ठीक है, और यह कब उनका news आया है, तो 6 August का news है, देखो अभी तक 100 आया नहीं है, ठीक है, तो अभी वेटिंग पे है, तो देखो उन्हों ने जब price बताया था, तभी क्या भाव रहेगा, यहाँ पर नीचे भी अगर हम देखेंगे, तो हमको चीज पता चल जाएगी, 81 के price की टाइम पे यह target बताया है, लगबग 20 रुपे का target उन्होंने बताया था, और यहाँ पर 83% public यहाँ पर इसको buy का recommendation दे रही है, और यहाँ पर आप देख सकते हो कि आईसे इसे direct का यहाँ पर 24 में को भी इसने 105 का target दिया था, ठीक है फिर उसके पहले यहाँ पर पुराने target से, जो achieve नहीं हुए रहेंगे 110 के target, ठीक है तो यह पुराने target भी यहाँ पर 2020 के show कर रहा है, और यहाँ पर हम देखेंगे इसके financial तो financial देख लो, revenue इसका continue बढ़ते हुए जा रहा है यहाँ पर ठीक है लेकिन बहुत हलका फुलका बढ़ रहा है जादा बढ़ नहीं रहा है और net profit की बात करेंगे तो net profit continuously यहाँ पर तीन साल तक तो अच्छा रहा लेकिन उसके बाद थोड़ा गिरावट हमको net profit में देखने मिली और share holding pattern की बात करेंगे second यहाँ पर आ रहे foreign के investor foreigners ने काफी अच्छा पैसा लगाया यहाँ पर आप देख सकते हो 143 foreigners है इसमें और recently 9 foreigners बढ़े है और डियाएज जो domestic investor है जिसके अंदर mutual fund भी आते है तो यह mutual fund का पूरा investment है mutual fund ने भी ज़्यादा से ज़्यादा इसमें investment करके रखा है और public का just 14% investment है तो public ने भी इसमें अच्छा कासा investment करके रखा है ठीक है लेकिन public का बाकी share हो से तो काफी कम है क्योंकि बहुत सारे shares में company बहुत सारे इसी companies में public ज़्यादा से ज़्यादा invest करती है जो काफी खराब होते है ठीक है तो यहाँ पर हम इसका screener भी देख लेते है screener इसके बारे में क्या बता रहा है तो यहाँ पर आपको ROC दिखा देता हो तो देखो ROC जो return on capital employed debt fund और जो equity fund है या equity capital और debt capital इसके उपर company just 15% return generate कर पा रही है तो ठीक है और ROE थोड़ा सा 10% से भी कम है ROE थोड़ा कम है return on equity जो इसका equity fund है इस पर कितना कमारी यहाँ पर यह दिखा रहा है और यहाँ पर हम pros and cons की बात करेंगे तो देखो companies almost debt free यानि company पर थोड़ा बहुत कर जा है लेकिन बहुत काफी कम है और company is maintaining healthy dividend payout, dividend payout भी company का काफी अच्छा है और अगर company has delivered poor sales growth बता रहा है तो sales growth just 1-2% से बढ़ रहा है हर साल तो यह काफी खराब चीज़ है और company has low return on equity बता रहा है तो return on equity और भी अच्छा होना चीए ROE तो return on equity 3 साल के साब से थोड़ा कम ही नजर आ रहा है ठीक है और यहाँ पर peer comparison में only अकेले का ही नाम यहाँ पर show कर रहा है यह business के अंदर ठीक है तो यहाँ पर यह भी चीज़ अच्छे है कि यहाँ पर दूसरा किसी से comparison है भी नहीं और अगर हम quarterly results की बात करेंगी तो देखो यहाँ पर 178 करोड से लेके 208 करोड तक यह company का sale अभी फिलाल है और last quarter में इसका 221 करोड का sale था तो फिलाल company का थोड़ा सा sale कम हुआ है लेकिन जुन 2021 के मकाबले थोड़ा अच्छा ही sales हुआ है लेकिन यह company का operating profit margin काफी अच्छा है 50% से तो जादा ही operating profit margin company को मिल रहा है तो profit margin काफी अच्छा है company का और net profit operating profit भी अच्छा कासा ही company कमा लेती है और अगर हम इसके net profit की बात करेंगी तो net profit भी company का अच्छा ही है लेकिन March के quarter से थोड़े कम हुए है इसके तो June quarter के इसके जो net profit है थोड़े कम हुए है March quarter से और यहाँ पर June 2021 से इसके थोड़े अच्छे कासे यहाँ पर आपको यहाँ पर net profit देखने मिलेगा तो profitability company की अच्छी है और profit and loss की बात करेंगे तो लगबग 2010 से लेके 2022 तक देख लो company 284 करोड का company sale करती थी और 10 साल में कितना growth हुआ देख लो company में जस्ट यहाँ पर 10-12 साल के अंदर company के sales थोड़े double हो गए है और expenses भी देख लो maintain है और यहाँ पर profit margin भी maintain रखा है company ने तो काफी अच्छा है लगबग 50% से ज़्यादा ही profit margin company ले रही है और operating profit भी company का काफी अच्छा है interest payment थोड़ा कम ही है tension नहीं यहाँ पर और net profit की बात करेंगे तो देखो net profit 219 करोड का company net profit फिलाल अभी TTM इसका चल रहा है ठीक है तो मार्च 2022 से थोड़ा अच्छा ही चल रहा है यहाँ पर और लेकिन अगर हम देखेंगे 2021 में 21 के उपर आ चुका है यह ठीक है तो काफी अच्छे इसके आगे sales होने के संभावना है और अगर हम इसका stock का CAGR देखेंगे तो stock ने देखो 10 साल के अंदर जस 6% सालाना return दिये है हर साल आपको 6% की growth देखने मिलती तो यह कम ही है ठीक है 10 साल से अगर कोई invested रहता उसके लिए यह काफी कम ही return है इससे अच्छा कोई FD के अंदर लगा के रखता 6-7% के लिए अगर हम 5 साल की बात करेंगे तो 5 साल में भी इसने हर साल 9% का गिरावट दिखाई है हर साल 9% का loss दिया है तो यह भी चीज़ खराबी है और 3 साल की बात करेंगे तो 3 साल में देखो हर साल 5-5% का growth दिया है तो 3 साल का भी rate काफी कम ही है और अगर हम 1 साल की बात करेंगे तो 1 साल में भी 8% यह गिरावट में हमको देखने मिल रहे है तो इसने long term, short term में इतना कुछ खास returns दिये नहीं है अगर balance sheet की बात करेंगे तो balance sheet भी देख लो तो company का यहाँ पर आपको reserve काफी अच्छा नजर आएगा ठीके 1549 करोड का है लगबग 1500 करोड के उपर का reserve में पैसा पड़ा है और 47 करोड का company पे फिलाल करजा चल रहा है तो company का करजा easily recover हो जाएगा और करजा pay कर सकती है और बीच में देखो company almost day free भी थी पूरा debt free ही थी company ने करजा पूरा चुका चुकी थी लेकिन फिर से कुछ ना कुछ reason के वज़े इस company ने करजा लिया है लेकिन फिर भी वो easily चुका सकती है ठीके अगर हम इसके shareholding pattern में कुछ changes ह हुए हो देख लेते तो यहां पर देख लो जून के quarter में promoter के सेम ही रहे है और यहां पर just foreign के investor ने थोड़ा बहुत माल बेचा है तो profit booking की है थोड़ा बेच के और यहां पर डियाइज ने देखो थोड़ा बहुत यहां पर उन्होंने भी माल बेचा हुआ है और यहां पर public ने देखो माल खरीदा हुआ है तो पब्लिक की investment बढ़ चुकी है ठीक है तो जिस तरीके का यहां पर data show कर रहा है उससाब से मैंने completely चीजे बता चुका हूँ और अभी यह मेरे portfolio में यहां पर में शीट दिखा देता हूँ ठीक है तो यह शीट के अंदर में सारे stock maintain करता हू गूगल शीट में और यहां पर लगबग 1-2% का यहां पर मेरा profit चल रहा है फिलाल और यहां से 18-19-20% की उमीद कर रहा हूँ मैं इससे भी ज्यादा भी हो सकते है लेकिन जो पुराने targets हो यह अच्यू कर लेगा और मेरा 91 का price था इसमें investment का और यह अभी भी देखो बावन week high से अभी भी 21-22% तक तो low पे चल रहा है तो यह इसका high तोड़ना इसको तो पड़ेगा ही high तोड़के और भी नए थोड़े high बना सकता है यह तो फिलाल मेरे जो target से 20-21% के ही होते है और उसी के लिए मैंने लिया था लेकिन उसके उपर भी यह share जा सकता है ऐसा नहीं हो कोशिश करता हूँ और बाकी का अगर अधर जो मेरे stock है उसमें इन्वेस्ट करके वो पैसा उधर मूँ करके उसमें वो शेर्स बड़ा देता हूँ और वहां से भी कुछ profit लेने की कोशिश करता हूँ ठीक है तो already जो भी मेरे profits चल रहे हैं यहां पर आपको देखने मिलेग तो यह सबसे highest profit जिसमें चल रहा है यह उपर है और जिसमें लॉस ज़ादा चल रहा है वो नीचे है ठीक है तो यह सारे share को भी मुझे रिकोवर करना है और बहुत सारे share ज्यादा से ज्यादा profit नहीं और थोड़े-वह पर देख सकते हो कि अगर हम देखेंगे इसका रिकवरी तो बावन्विक लो से इसने काफी अच्छा रिकवरी किया लगबग 32% तक तो ये रिकवर हो चुका है जिसने लो पर खरीदा होता हो सको 32% का लगबग प्रॉफिट मिल जाता उसको ठीक है और यहां पर पी वाइज इसका P देखो अभी भी 20 का है तो इसमें buy के लिए मेरा आ रहा है क्योंकि सस्ता P आता है तो मैं automatically उसके लिए formulation डाला हुआ है कि buy के लिए आना चाहिए अगर downside देखेंगे तो अभी भी down में मिल रहा है तो इस वज़े से भी buy के लिए आ रहा है यहां से भी कोई buy करेगा तो उसको 20-22% आराम से मिल जाएगा ठीके और या उससे भी जादा मिल जाएगा 25% भी मिल सकता है यहां पर और यहां पर अगर हम देखेंगे recovery के हिसाब से तो जिसको यहां पर देखो इसमें time कितना लगेगा क्योंकि अभी moment में है लेकिन कभी-कभी एक महिना लगता है देड़ महिना लगता है कभी-कभी जल्दी भी आ जाता है क्योंकि market up and down चलते रहता है इस हिसाब से अगर किसी को लगता है कि यह 32% लेके बेच देना चीए तो बेच के वेट भी कर सकता है क्योंकि यह market है इस वज़े से कोई भी price या कोई भी चीज़ एकदम perfect नहीं होती है तो शेर market में up and down काफी चलता है नहीं तो हर कोई तुरंद फटा-फट profit ले लेता तो यहां पर share market अपने हिसाब से चलता है हमको उसकी हिसाब से चलना तो फिलाल यहां पर जो भी target से या जो भी चीज़े है मैंने completely बता दी है और यह मेरे personal target है यह मेरे खुद के लिए targets होते हैं और यहां पर मैं यह चीज़े करके भी दिखाता हूँ इसमें से निकल के इसमें से profit भी करके तो सारी चीज़े में यहां पर अपने खुद भी shares म में से करके दिखाना practically चीज़े करके दिखाना ये चैनल का में मकसद है तो में में खुद भी profit करते रहता हूँ और साथ साथ में आपको भी सिखाते रहता हूँ और आपको information देते रहता हो तो यहां पर वीडियो अच्छा लगा है information अच्छी लगी है तो ज़रूरर चैनल को subscribe कर के रखो और subscribe करने में बिल्कुल kaNjusy मत करो सीखने सीकर ही आपको कमाना कमाना चाहिए तो सीखो और कमाओ और यहां पर अच्छा लगेगा तो बिल्कुल दिल से अगर अच्छा आपको से किसी को नालेघ्ल बाटना हैow.. या किसी को लगता है कि किसी के पास बूत भी तो उसको भी चिजे आथना उन पता सकते हूँ ठीक है तो वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर लाइक शेर इंड सबस्क्राइव। थैंक यू बाइबाई